जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash kumar maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channel All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग CRPF Paramedical Staff के हिंदी में आप लोग तो 30 क्वेश्चंस इस video में कवर करने वाला हूं। 30 क्वेश्चंस कौन से संभावित हैं जो कि आप लोगों के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आप लोगों को मालूम होना चाहिए सिलेबस के बारे में, क्योंकि कई बार बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर सिलेबस पर video बनाई, तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया हुआ है क्या क्या सिलेबस रहने वाला है। हिंदी के आप लोगों को 30 क्वेश्चन रहेंगे, जीके के आप लोगों के जो क्वेश्चन रहेंगे वो 20 क्वेश्चन रहेंगे, इसके अलावा रीजनिंग के आप लोगों को 20 क्वेश्चन रहेंगे है और आपके मैथमेटिक्स से 30 क्वेश्चन रहने वाले हैं। ये टोटल आप लोगों को 100 नंबर के 100 क्वेश्चन रहने वाले हैं। ये चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखकर अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हिंदी की आज हम लोग 30 क्वेश्चंस देखने वाले हैं। इससे पहले भी हमारी जो है और भी वीडियोज आई थी, यदि आप लोगों ने उस video को नहीं देखा हुआ तो उसका लिंक आप लोगों को video के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप लोग उसको देख सकते हैं। साथ साथ आगे आने वाली और भी क्लासेस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ठीक है। तो बिना देर किए चलिए हम लोग क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों का पहला क्वेश्चन जो निकल कर आ रहा है, श्री गणेश का विलोम है, ठीक है। ऑप्शन ए है आप लोगों का समापन, इतिश्री, अंत, अथ। इसमें से राइट आंसर आप लोगों को बताना है। फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए, क्योंकि आप लोगों ने जो है 2-3 साल तक केवल इसी पर तैयारी किया हुआ CRPF Paramedical Staff. हालांकि इसमें ट्रेड के 50 क्वेश्चन थे, उनको हटा दिया गया, लेकिन हिंदी सब्जेक्ट जो था वो पहले से ही था, जहां पर आप लोगों को पहले 10 क्वेश्चन आते थे, अब उसको बढ़ाकर, सॉरी पहले 15 क्वेश्चन आते थे, अब उसको बढ़ाकर 30 क्वेश्चन कर दिया गया और ट्रेड के क्वेश्चन को हटा दिया गया। तो आप लोगों को जब हिंदी पढ़ा हुआ तो इतना तो मालूम होगा श्री गणेश का विलोम, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ईत श्री, ठीक है। ऑप्शन भी ये सही है आप लोगों का, ईत श्री, ईत श्री इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आप लोगों का निंदा का विलोम क्या है, ठीक है। निंदा का विलोम ऑप्शन है आप लोगों को श्रुति, संश्रुति आप लोगों को दिया गया है, इसके अलावा संवेदना, और ऑप्शन डी है आप लोगों का अस्तवन, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को राइट आंसर बताना है। तो उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को राइट आंसर इसका मालूम चला हो गया। तो इसको मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोगों का जो है स्तुति, ठीक है, स्तुति माने आप लोगों का इसका विलोम है जो है, है निंदा का, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का मधुर का विलोम क्या है, मधुर का विलोम क्या है, तो ये हो जाएगा आम्ल, तीर्ण, क्षरित, कटु, ठीक है। इसमें आप लोगों को मधुर का विलोम बताना है, ये ऑप्शन है आप लोगों के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों को ऑप्शन नंबर डी कटु, ठीक है। मधुर का विलोम हो जाएगा कटु। नेक्स्ट है परिश्रम का विलोम शब्द यहाँ पर बताना है। ऑप्शन है आप लोगों को विश्रांत, आश्रम, विश्राम, विश्राम, ठीक है। तो इसको आप लोगों को बताना है राइट आंसर आप लोगों का। तो आप लोगों का इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का विश्राम, ठीक है। ये वाला आप लोगों का सही रहेगा और ये बिल्कुल आप लोगों का राइट रहेगा ये, ठीक है, विलोम शब्द। अब नेक्स्ट है आप लोगों का अचल शब्द का अर्थ है स्थिर, और दूसरा अर्थ क्या है इसका वो आप लोगों को बताना, दूसरा अर्थ और क्या निकलेगा अचल का।
चलायमान, निश्चल, स्थविर, गतिमान, इसमें से आप लोगों को राइट आंसर चुनना है। तो फटाफट आप लोग कमेंट कर दीजिए और पूरी ईमानदारी के साथ आप लोगों को बताना है कि 30 में से कितने क्वेश्चंस आप लोगों को हिंदी में सही हो रहे हैं, ठीक है। ये ईमानदारी आप लोगों को बरतनी है, क्योंकि आप लोगों को यदि आप लोग मुझे नहीं बताएंगे आप लोगों को थोड़ा वो फील होगा है, लेकिन आप लोग की आत्मा जो है वो जानती रहेगी कि हमने कितना क्वेश्चन तैयार, तैयार किया हुआ है, कितने क्वेश्चन हमारे सही हुए। ये आप लोग जो है अपने अंदर जानिए और उसी के अकॉर्डिंग आप लोग मेहनत कीजिए, ठीक है। क्योंकि मुझे मेहनत नहीं करना है, आप लोग तैयारी करना है आप लोगों को। मेरा काम है बस आप लोगों को बताना किसी आप लोगों को किस दिशा में आप लोगों को तैयारी करना चाहिए। मेरा बस काम यही है कि गाइड करना, आप लोगों को क्वेश्चंस प्रोवाइड कराना। बाकी आप लोग जो है घर पर भी तैयारी करिए, ठीक है। ये जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इसके अलावा भी आप लोग जो है हिंदी की जो किताबें हैं उसको आप लोग चार पाँच बार उसको रट डालिए, ठीक है। क्योंकि ऐसी मौका बार बार आप लोगों को नहीं मिलने, बहुत दिनों बाद वैकेंसी ये रुकी हुई थी, फाइनली जब चालू हुई है तो आप लोगों को इसमें सिलेक्शन लेना ही है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, निश्चल, ठीक है। क्या हो जाएगा? निश्चल इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आप लोगों को क्वेश्चन, कौन सा शब्द द्विज का अनेकार्थी नहीं है? फिर से ध्यान सुनिएगा, कौन सा शब्द द्विज का अनेकार्थी नहीं है? ऑप्शन है आप लोगों को चंद्रमा, पक्षी, दांत, सिंह। इसमें से आप लोगों को राइट आंसर बताना है। फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए इसका राइट आंसर क्या है। तो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं इसका राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन नंबर आप लोगों का डी, सिंह, ठीक है। छियालीस का आप लोगों का ये वाला क्वेश्चन सही है, इसका आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, पीपर पात सरित मनडोला में कौन सा अलंकार है, ठीक है। इसको आप लोगों को अलंकार आप लोगों को बताना है, रस छंद अलंकार, ये तो आप लोगों को जुबान पर होना चाहिए। इसके अलावा आप लोगों को पर्यायवाची मालूम होना चाहिए, विलोम मालूम होना चाहिए, सोरठा आप लोगों को मालूम होना चाहिए, ये जितने भी हैं आप लोगों के, ठीक है, ये सभी चीज़, और कवियों के नाम मालूम होना चाहिए, कौन सा कवि किस युग का है उसको भी आप लोगों को याद करना है। इन सभी से क्वेश्चंस आप लोगों के पूछे जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इन सभी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आप लोगों को पूरी तैयारी हिंदी में मजबूत बनाना है। आप लोगों को तीस में से तीस लाना है। जी हाँ दोस्तों, तीस में से तीस लाना है, तो आप लोगों को तैयारी तो जमकर ही करनी पड़ेगी, क्योंकि यदि आप लोग जो है पच्चीस छब्बीस नंबर लाते हैं तो साथ ही आप लोगों के लिए दिक्कत हो सकता है, क्योंकि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप पूरा में पूरा नंबर ला सकते हैं। तो आप लोग कोशिश कीजिए कि पूरा का पूरा आप लोग तीस का तीस क्वेश्चन सही होना चाहिए, क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है, कोई क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, आप लोगों का उपमा, ठीक है। क्या होगा? उपमा अलंकार। नेक्स्ट है, पर्यटक में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? अड़तालीस, अड़तालीस का आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ये आप लोगों का राइट आंसर परी, ठीक है, ये आप लोगों का। नेक्स्ट है आप लोगों का परीक्षा में कौन सा उपसर्ग है, ठीक है, परि, प बड़ी मात्रा रहे परी में इसमें, ठीक है, और उसके बाद प आधा रहेगा। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है, फटाफट कमेंट करके आप लोग हमको इसका राइट आंसर बताइए।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी पर, ठीक है, ये आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों को, निम्न में से अधि उपसर्ग से न बनने वाला शब्द है, अधिकार, अधिनायक, अध्यक्ष, कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर फटाफट आप लोग हमको बताइए है। तो इनमें से कोई नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, इनमें से कोई नहीं आप लोगों का आंसर बिल्कुल सही है। किस रस को रस राज कहा जाता है? हास्य रस, श्रृंगार रस, वीर रस, हास्य रस। यदि आप लोगों ने रस की परिभाषा वहां पर पढ़ा हुआ है तो आप सभी लोगों को इसके बारे में मालूम होना चाहिए। हास्य रस में क्या होता है, श्रृंगार रस में किसकी व्याख्या की गई है, वीर रस में किसकी व्याख्या की गई है, हास्य रस में किसकी व्याख्या की गई है। तो यदि आप लोग रस, छंद, अलंकार पढ़े होंगे तो आप लोगों को इनका आंसर मालूम होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का श्रृंगार रस। जी हाँ दोस्तों, श्रृंगार रस को ही जो है रस राज कहा जाता है। एक वाक्य शब्द, ठीक है, एक वाक्य शब्द इसमें कौन सा है इसको आप लोगों को बताना है। ऑप्शन है आप लोगों को, भारतवर्ष के अतीत में कई निर्दयी शासक हुए हैं। ऑप्शन बी है आप लोगों का, एकत्रित भीड़ जय जयकार कर रही थी, गांधी जी चरखा चलाते थे, एक एक करके प्रत्येक छात्र कक्षा से निकल गए। इसमें से आप लोगों को एक वाक्य शब्द चुनना है, वो आप लोग फटाफट आप लोग कमेंट करके बताइए। मैं इसका आंसर आप लोगों को बता देता हूँ। ऑप्शन नंबर सी हो जाए, गांधी जी चरखा चलाते थे, ये एक वाक्य शब्द है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री कृष्ण के अनेकों नाम है का शुद्ध रूप लिखिए। तो यहाँ पर ऑप्शन है आप लोगों को, श्री कृष्ण के कई नाम हैं, ऑप्शन बी श्री कृष्ण के विभिन्न नाम हैं, ऑप्शन सी श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं और ऑप्शन डी श्री कृष्ण के विविध नाम हैं। तो इसका राइट आंसर बताना आप लोगों का शुद्ध कौन सा है, इनमें से शुद्ध अशुद्ध आप लोगों को बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों को option number C, Shri Krishna के अनेक नाम हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन है आप लोगों का, पावन, पावन का संधि विच्छेद होगा पा धन वन या फिर आप लोगों का प प्लस आवन या फिर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी है प प्लस अन, ऑप्शन नंबर डी पो प्लस अन, ठीक है। तो पावन का संधि विच्छेद आप लोगों को कौन सा है फटाफट चुन के बताइए। तो मैं आप लोगों को इसका राइट आंसर बता दे रहा हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा पौ प्लस अन, ठीक है। क्या होगा, पौ प्लस अन, पावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, यशोदा में उपयुक्त संधि का नाम बताइए। यशोदा में प्रयुक्त संधि कौन सा है, स्वर संधि है, व्यंजन संधि है या फिर विसर्ग संधि है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स है विसर्ग संधि। क्या रहेगा इसमें, विसर्ग संधि में जो है प्रयोग किया गया है यशोदा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के है, प प्लस अन को संधि युक्त करने का क्या रूप है, ठीक है। अभी अभी आप लोगों ने इस क्वेश्चन को देखा हुआ है, ऊपर ही मैंने यहाँ पर आप लोगों को बता पावन यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। पावन का ऑप्शन नंबर सी प प्लस अन। अब इसी को देखिए उल्टा करके यहाँ पर दिया गया है, प प्लस अन को संयुक्त रूप में क्या कहेंगे है, तो यहाँ पर इसको पावन कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा, पावन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के है, दुरासा, दुरासा, दुरासा में आप लोगों को इसको जो है संधि यहाँ पर अलग अलग यहाँ पर बांटा गया है, तो इसको जो है संधि आप लोगों को यहाँ पर देखना कौन सा बिल्कुल राइट है, ठीक है। दुरा प्लस आशा ऑप्शन बी है, दुरा प्लस सा ऑप्शन है नेक्स्ट, दुह प्लस आशा या फिर दूर प्लस आशा, इसमें से आप लोगों को दुराशा का संधि विच्छेद करना है, तो कौन सा संधि इसमें होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौ दो ग्यारह होना का अर्थ गणित में निष्ठात होना, अधिक का होना, भाग जाना, साथ साथ रहना, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को ये क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं और आप सभी लोगों को मालूम होगा कहावतों के बारे में इन्हें। तो इसका आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ दोस्तों, नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना, चोर नौ दो ग्यारह हो गया यानी कि चोर भाग गया। इस प्रकार से आप लोगों ने बहुत सारी जो है पहेलियां सुनी होंगी, ठीक है। चैन की बंसी बजाना का अर्थ है साइकिल की चैन की बांसुरी बनाकर बजाना, मौज करना, फुर्सत में बंसी बजाना, बेरोजगार होना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, मौज करना। चैन की बंसी बजाना, मौज करना, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है आप लोगों का सिर उठाना मुहावरे का सही अर्थ है, ठीक है, रंग उतर जाना, भेद प्रकट करना, बहुत पछताना, विद्रोह करना, ठीक है। इसका राइट आंसर आप लोग फटाफट कमेंट कीजिए हमको है। उम्मीद कर रहा हूं आप लोग जो है, क्योंकि इसमें ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए हिंदी सब्जेक्ट में, क्योंकि इससे जो समय आप लोगों का बचेगा तो वो मैथमेटिक्स में आप लोगों का जाने वाला है। ये सभी मुजुबानी क्वेश्चंस रहते हैं, इनको आप लोगों के दिमाग में छपा होना चाहिए सभी क्वेश्चंस का आंसर है। तो इस प्रकार से ही आप लोग जो है समय की बचत करेंगे एग्जाम में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, विद्रोह करना, सिर उठाना, विद्रोह करना। कान भरना मुहावरे का अर्थ है धोखा देना, चाणक्य होना, चुगली करना, असर न होना। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को मालूम होना चाहिए, चुगली करना। जी हाँ दोस्तों, कान भरना मतलब चुगली करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द तद्भव है? मधुप, मधुकर, भ्रमर, भंवर, भंवरा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है, ऑप्शन नंबर आप लोगों का कौन सा सही होगा। तो बासठ का आप लोगों का जो है ऑप्शन नंबर डी, ये बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है, भंवरा, ठीक है, भंवरा ये राइट आंसर है, तद्भव है। मदरी का तत्सम रूप आप लोगों को बताना है, यह मुद्री, मुंदरी, मुदरिका, मुंद्रिका, ठीक है। मुदरी का तत्सम रूप फटाफट आप लोग कमेंट करके बताइए, और कितने क्वेश्चन पूरे में सही हो रहे हैं इसको भी आप लोगों को बताना है पूरी ईमानदारी के साथ, ठीक है। सभी लोग मैं देख रहा हूँ कमेंट में, सभी लोग नहीं बताते कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। आप लोगों को सभी के सभी लोगों को बताना है कि कितने क्वेश्चन आप लोगों के सही हो रहे हैं। तो मैं इसका राइट आंसर बता दे रहा हूँ, ऑप्शन नंबर डी मुंद्रिका, ठीक है। क्या होगा? मुंद्रिका इसका राइट आंसर होगा। देवर का तत्सम शब्द है, ठीक है, देवर का तत्सम शब्द है देवर, ठीक है, द्वियर।
दुर्वर, द्वितीय वर, इसमें आप लोगों को राइट बताना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों को ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, द्विवर, ठीक है, ये राइट आंसर है। शिक्षिका शब्द क्या स्त्रीलिंग है, इसमें निहित प्रत्यक्ष की, ठीक है, प्रत्यय की पहचान करें। तो इसमें कौन सा प्रत्यय है इसका पहचान करना है, अक, आ, अनि, इका। इसमें आप लोगों का शिक्षिका शब्द क्या स्त्रीलिंग है, इनमें निहित प्रत्यय की पहचान करना आप लोगों को। फटाफट बताइए इसमें कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है। तो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं इसका राइट आंसर है इका, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का इका, ऑप्शन नंबर डी, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों को, दर्शक शब्द के लिए लिंग व प्रत्यय की पहचान करें। पुल्लिंग आनी, स्त्रीलिंग अक, पुल्लिंग अक, स्त्रीलिंग आ, ठीक है। तो इसमें से राइट आंसर आप लोगों को बताना, दर्शक शब्द के लिए लिंग व प्रत्यय, कौन सा लिंग है और कौन सा प्रत्यय है, इसको आप लोगों को हमको बताना है दर्शक का, ठीक है। किसका बताना है आप लोगों को, दर्शक शब्द का जो है, है लिंग व प्रत्यय बताना है। तो आप लोगों को ऑप्शन मैंने बता दिया, फटाफट आप आप लोग कमेंट कर दीजिए कि इसका राइट आंसर क्या होने वाला है, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को इसका आंसर मालूम चल गया होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, पुल्लिंग अक, ठीक है। अब आप लोग मिला लीजिए क्या आप लोगों ने सही लगाया हुआ था निशान या फिर गलत। नेक्स्ट है आप लोगों का छह वर्ण, ठीक है, छह वर्ण किसके योग से बना हुआ है। इस प्रकार से आप लोगों को छह तरंगियां इन सभी के जो है वर्ण किससे किससे बने हुए, ये सारी चीजें आप लोगों को याद करना होगा वर्णमाला में। ये वर्णमाला जो है सिलेबस में रहेगा आप लोगों को, तो वहां से आप लोगों को इन सभी का नॉलेज हो जाएगा। तो आप लोग जो है बहुत ही अच्छी तरीके से रट लेंगे पूरा, जो दिमाग में जैसे क्वेश्चन पढ़ते ही ना आपको दिमाग में छप जाना चाहिए आंसर। इस प्रकार से आप लोगों को पढ़ाई करना है। तो इसका राइट आंसर मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, निम्न में से कौन सा शब्द आमंत्रिक है? कारखाना, अमिताभ, कलरव, चहचहाना। इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना, फटाफट कमेंट करके हमको बताइए है। तो मैं इसका आंसर राइट बता दे रहा हूँ, कलरव, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा, कलरव, ठीक है। ट वर्ग में किस प्रकार के व्यंजन हैं? कंठ्य वर्ग, तालव्य, मूर्धन्य, दंत्य। इसमें से कौन सा ट वर्ग में आता है? आप लोग जो है इसको थोड़ा सा सोचिए इसके बारे में कौन सा है कि ट, ठीक है, आपकी तालू पर कहाँ पड़ रहा है या फिर होठ पर पड़ रहा है। इस प्रकार से आप लोगों को इसके नियम पढ़ेंगे तो सारी चीज़ें बिल्कुल आप लोगों के दिमाग में छप जाएंगी। यदि पढ़े होंगे तो आप लोगों को इसका राइट आंसर दे देना चाहिए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का मूर्धन्य, ठीक है, कौन सा है? मूर्धन्य, ट, ठीक है, मूर्धन्य ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के जो है, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या क्या है? आप लोगों को बताना है हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या। बत्तीस है, चौंतीस है, तैंतीस है, छत्तीस है, क्या है वर्णमाला की संख्या यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ये राइट आंसर है। तो ये पूरे हो गए आप लोगों के तीस क्वेश्चंस। अब आप लोग हमको कमेंट करके बताइए पूरी ईमानदारी के साथ कि तीस में से आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आप लोगों को ये तीस में से तीस लाना है तो पूरी ईमानदारी बरतनी पड़ेगी। आप लोगों को हमको बताना है कि कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ताकि मैं उसी अकॉर्डिंग आप लोगों के लिए जो है क्वेश्चंस प्रोवाइड कर सकूं और आप लोगों को उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को मटेरियल भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊं, ताकि आप लोगों की तैयारी और भी अच्छी हो सके, ठीक है। तो आप लोग हमको पूरी ईमानदारी के साथ बताइए तीस में कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और साथ साथ आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, ताकि हमारे आने वाले सभी क्लासेस की video आप लोगों तक पहुंच सके, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और भी आप लोगों को जो पिछली video है उनका लिंक आप लोगों को video के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या फिर आप लोग हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो प्लेलिस्ट में हिंदी की अलग video मैंने अपलोड कर रखा हुआ, जीके की अलग है, रीजनिंग के भी अपलोड नहीं किया हुआ तो कल आप लोगों का वो video भी अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, नोटिफिकेशन जाएगा, आप लोगों को ऑटोमेटिक सारी अपडेट मिलती रहेंगी, ठीक है। तो मैं मिलता हूँ फिर से नई जानकारी के साथ नई video में, तब तक के लिए टेक केयर।